नमस्कार दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि विंडो 7 के अंदर morpho को कैसे चलाना है। आज की जो ट्रिक है वो आपको 100% तो सक्सेस का मैं नहीं कह सकता, बाकी 80-90% सिस्टम में चल जाता है। इसका मैंने कम से कम 50 कंप्यूटरों पे एक्सपेरिमेंट कर लिया है। 50 में से 30 कंप्यूटरों में, 35 कंप्यूटरों में चल गया, 10-15 कंप्यूटरों में नहीं चला। आप इसको एक बार ट्राई करें, यदि आपका चल जाता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ शेयर भी करें। इस वीडियो के अंदर मैं पासवर्ड भी दूंगा आपको, पासवर्ड वीडियो के अंदर ही मिलेगा। पासवर्ड के लिए आप कॉल नहीं करना, यदि आप कॉल करते हो तो पासवर्ड आपको कॉल के ऊपर नहीं मिलेगा, क्योंकि वीडियो आप लोगों को देखने के लिए बनाया है। वीडियो देखोगे तभी आपकी समस्या जो है वो हल होगी, वीडियो नहीं देखोगे तो आपकी समस्या वैसे भी हल नहीं होगी। मैं हालांकि विंडो 8 यूज़ कर रहा हूँ अभी, लेकिन मेरे पास विंडो 7 नहीं है, लेकिन जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ ये आपको विंडो 7 के अंदर करनी है। अब सबसे पहले तो आपको क्या है, अपनी morpho को बाहर निकाल देना है कंप्यूटर से। morpho कनेक्ट नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखो। <clears throat> और जैसे जैसे बताता हूँ उसके हिसाब से आपको करते जाना है। सबसे पहले अपने सिस्टम का कंट्रोल पैनल खोलो। ये यहाँ पे कैटेगरी में जाओगे तो यहाँ पे कुछ एक का सिस्टम इस प्रकार से दिखाई देगा, कुछ एक का इस प्रकार से दिखाई देगा, कुछ एक का इस प्रकार से दिखाई देगा। आपको कैटेगरी में जाकर के कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। बिल्कुल धीरे धीरे मैं आपको समझाऊंगा, इतना बढ़िया कोई नहीं समझा पाएगा कोई वीडियो के अंदर, आपको वीडियो नहीं मिलेगा। और फर्स्ट टाइम मेरा ही वीडियो है, मेरे दूसरे चैनल पे हालांकि मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, तो इस चैनल से कुछ लोग जुड़े हुए हैं तो इस पर भी मैं डाल रहा हूँ। उसका रिस्पॉन्स बढ़िया मिला तो इसके अंदर मैं डाल रहा हूँ। <clears throat> तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अनइंस्टॉल प्रोग्राम पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ देखिए जो morpho के driver हैं वो सारे उड़ा देने हैं। देखिए एक तो ये है morpho का driver, इसको अनइंस्टॉल करना है और यस करना है और OK करना है। ठीक है, एक ये morpho आरडी का है, इसको अनइंस्टॉल करना है और यस करना है। बीच में कोई भी स्क्रीन को नहीं काटना है, आपके सिस्टम पर डिपेंड है कि आपके सिस्टम की स्पीड कितनी है। आराम से आपका विंडो 7 में चल सकता है, 90% मैं सक्सेस बोल रहा हूँ। चाय पानी पी के अच्छी प्रकार से फ्रेश माइंड से बैठिए, आपका काम हो जाएगा। वीडियो को स्किप कर दिया, एक सेकंड भी यदि आपने वीडियो स्किप कर दिया तो आपका काम नहीं होगा, ये मैं गारंटी से कहता हूँ। यदि आपने वीडियो टोटल देखा शुरू से लेकर लास्ट तक, एक सेकंड भी स्किप नहीं किया तो आपका काम हो जाएगा।
इसको OK करना है। फिर morpho वाला ये फोल्डर है, अनइंस्टॉल करना है। आपके सिस्टम में तीन चार पाँच जितने भी हैं वो सारे के सारे morpho के जितने भी driver हैं वो सारे के सारे अनइंस्टॉल करने हैं। किसी के कुछ लोग तो क्या करते हैं, ऊपर नीचे पूरा डालते रहते हैं, डालते रहते हैं, उसके आठ डलते हैं, दस डलते हैं, पाँच डलते हैं, उसके सिस्टम में पड़े रहते हैं। उस कंडीशन में morpho नहीं चलेगा। तो ये सारे के सारे अनइंस्टॉल करने हैं। जितना टाइम लेता है उसको लेने दीजिए, चाय पानी पी के बैठिए आराम से, आपका काम हो जाएगा। क्योंकि आप काफ़ी पाँच छः दिन से परेशान हैं। सत्रह तारीख से लेके ये मानो सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, सातवां दिन है आज। तो, तो आपको जैसे ही SUCCESS होगा तो आपको एक झटका भी लग सकता है। OK करें, क्योंकि विंडो 7 के अंदर ये ट्रिक जो है पूर्णतया SUCCESS हो रही है नब्बे परसेंट कंप्यूटरों में। सौ परसेंट की गारंटी तो मैं नहीं ले रहा हूँ, बाकी एक बार आप तरीका इस्तेमाल कर लें, आपका क्या जाता है। ठीक है, ये driver जो है अनइंस्टॉल कर रहे हैं, वीडियो को स्किप नहीं करना है। उसके बाद में आपको ये देखना है कि सी प्लस प्लस दो हज़ार पाँच और आठ, इसको भी आप क्या करो, अनइंस्टॉल कर दो। सी प्लस प्लस दो हज़ार पाँच और सी प्लस प्लस दो हज़ार आठ जितनी भी आपके सिस्टम में, जैसे मेरे सिस्टम में दो हैं, आपके चार भी हो सकती हैं, पाँच भी हो सकती हैं, आठ भी हो सकती हैं, कितना ही हो सकता है, क्योंकि लोग फटाफट driver डाल रहे हैं, ऊपर से लेके नीचे तक सारा का सारा driver ठोक दिया कंप्यूटर के अंदर। तो उन सबको अभी कंप्यूटर को थोड़ा विश्राम करवाना है। तो ये सी प्लस प्लस दो हज़ार पाँच और सी प्लस प्लस दो हज़ार आठ आपके सिस्टम में जितनी भी है उन सबको अनइंस्टॉल कर देना है। चलिए हम अभी अनइंस्टॉल कर रहे हैं। morpho को कंप्यूटर से बाहर रखना है, ये मैं बार बार बता रहा हूँ। दो हज़ार आठ है, इसको भी अनइंस्टॉल करना है। morpho यदि कंप्यूटर के लग लग गई तो ये मान के चलो आपका काम नहीं होगा, क्योंकि ये एक ट्रिक है और ये नब्बे परसेंट कंप्यूटरों में SUCCESS हो रही है। तो जैसे कह रहा हूँ, यदि मेरा पॉइंट एक भी आपने ऊपर नीचे कर दिया तो आपका काम नहीं होगा। वीडियो को आपने स्किप करके देखा तो आपका काम नहीं होगा। इसलिए मैं वीडियो को किसी प्रकार से कोई कटिंग नहीं कर रहा हूँ, सारा का सारा लाइव करूँगा। <clears throat> थोड़ा गला भी ख़राब है, लेकिन काफ़ी लोग दिनों से लोग परेशान हैं, तो इसलिए मैंने सोचा वीडियो बना के डाल देते हैं। ये काम हो गया। अभी आपको क्या जाना है, माई कंप्यूटर में जाना है और लोकल डिस्क सी में जाना है। यहाँ पे morpho के आपको driver, एक तो लॉग वाला है लॉग्स, इसको डिलीट करना है। एक morpho आर डी वाला है, इसको सेलेक्ट करना है और डिलीट करना है। एक morpho आर डी ये है, इसको भी डिलीट करना है। और भी यदि कोई morpho का फोल्डर आपको दिखाई देता है आपके सिस्टम में तो उसको उड़ा देना है। ठीक है, ये काम हो गया। अब क्या करना है, रिसाइकल बिन में राइट क्लिक करना है और एम्प्टी रिसाइकल बिन करना है और यस करना है। ये भी कचरा साफ हो गया। अब मैं आपको फाइल दूंगा, और इसका पासवर्ड भी दूंगा, ठीक है। पासवर्ड आपको वीडियो में ही मिलेगा, उसके लिए आप मेरे को कॉल नहीं करें। इसमें मैंने सारा व्यवस्थित तरीके से बना रखा है। सबसे पहले एक नंबर वाली फाइल है, इसको राइट क्लिक करना है, डबल क्लिक नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना, जल्दबाजी नहीं करनी है, राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है, ठीक है। ये ब्लैक स्क्रीन चलेगी। आपका सिस्टम जैसा है, जैसी आपके सिस्टम की प्रोसेसिंग है, उसके आधार पर ये टाइम लेगी। दो मिनट भी ले सकती है, दस मिनट भी ले सकती है, बीस मिनट भी ले सकती है, आधी घंटा भी ले सकती है, कितना ही टाइम ले सकती है, आपके सिस्टम पर डिपेंड है। इसको चलने देना है, जैसे मैं बता रहा हूँ। आपके सिस्टम में ज़्यादा टाइम ले रहा है तो वीडियो को एक बार थोड़ा रोक लीजिए, ठीक है। ये काम होने के बाद आगे बढ़िए। ये इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देगा तो इसमें सी में सेलेक्ट होना चाहिए, OK करना है, OK करना है। अब एक विंडो और खुलेगी, ठीक है। ये इस प्रकार से पूरी स्कैनिंग लेगा ये। फिर से बता रहा हूँ, आपके सिस्टम पर डिपेंड है कितना टाइम लेगा, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, कितना भी लेता है, इसको लेने दीजिए। यही एक मेन चीज़ है जो आपके सिस्टम का जितना भी कचरा है उसको बाहर निकाल के फेंकेगी, क्योंकि सिस्टम के अंदर कचरा रहेगा तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो सबसे पहले उस सिस्टम को कचरा साफ करना ज़रूरी है। आप भी यदि अपना खाना पीना करते हैं सुबह से शाम तक, यदि पेट साफ नहीं होता तो कैसी हालत हो जाएगी, तो वही कंप्यूटरों की हालत है फ़िलहाल। तो उसके लिए सबसे पहले आप उनका क्या करें, पूरे कंप्यूटर को थोड़ा हल्का फुल्का करें, उसको आराम दिलाएं। वीडियो लंबा होगा क्योंकि मैं सारा लाइव कर रहा हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूँ, लेकिन कोई भी कंटिन्यू काम चल रहा है आपके सामने है स्क्रीन के ऊपर, कोई भी मैं एक्स्ट्रा इसके अंदर आपका टाइम नहीं ले रहा हूँ। जितना टाइम सिस्टम के ऊपर लगेगा वो तो लगेगा लगेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जितने भी चेक मार्क, जैसे मान लो आपके सिस्टम में हो सकता है यहाँ पे कहीं पर चेक मार्क दिखाई नहीं दे, तो ये जितनी भी लिस्ट है यहाँ पे, ठीक है, इनमें चेक मार्क होना ज़रूरी है और फिर OK करना है। OK करने के बाद ये विंडो खुलेगी, इसको डिलीट फाइल करना है। अब ये प्रोसेसिंग लेगा। अब ये प्रोसेसिंग दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, जितनी भी आपके सिस्टम पर डिपेंड है उसके आधार पर ये प्रोसेस लेगा। ये ट्रिक ही मैं इस्तेमाल करता हूँ और इसी का उपयोग करके कंप्यूटर में काम करवाता हूँ। लोगों को मैं इतना धीरे समझा रहा हूँ, लेकिन फिर भी उनके समझ में नहीं आता है तो उसका कोई इलाज नहीं है। वो डायरेक्ट कॉल करते हैं कि हमें तो आप सेटअप कर दो। भी मैं भी यही काम करूँगा आपके सिस्टम पे जो आपको लाइव दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसका चार्ज भी आपका लगेगा, तो आप डायरेक्ट उस चीज़ को कर सकते हो। तो इस प्रकार से आप अपना काम जो है वो कंटिन्यू करते रहिए।
अभी देखिए टेम्परेरी फाइल है, उसको क्लीन कर रहा है। टाइम लग सकता है, कितना ही लग सकता है इसके अंदर, आपके सिस्टम पर डिपेंड है, लेकिन मेरे सिस्टम में इतनी स्पीड इतना टाइम नहीं लगेगा, सारा फटाफट काम हो जाएगा। ठीक है, तो अभी स्कैनिंग ले रहा है। आप चाहो तो इसको साइड से रिफ़्रेश भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, रिफ़्रेश करते रहिए, जल्दी हो जाएगा, साइड से रिफ़्रेश हो जाएगा। ठीक है, और ये देखिए विंडो update क्लीन अप, यानी विंडो के अंदर जो भी कचरा भरा हुआ है उस update से संबंधित वो सारा क्लीन कर रहा है। कहने का अर्थ आपका सिस्टम बिल्कुल हल्का फुल्का हो जाएगा। आपका यदि विंडो 7 में नहीं भी चलाना तो ये जो मैं आप काम बता रहा हूँ आज आपको, ये करने के बाद आपके सिस्टम की स्पीड भी बढ़ जाएगी, ये भी क्लियर है। आपको ऐसे लगेगा वास्तव में काम तो नहीं हुआ लेकिन सिस्टम बहुत बढ़िया हो गया। तो ये फाइल आपको रन करवानी है, सारा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ। बिल्कुल हल्का कंप्यूटर हो जाएगा, आपके सिस्टम की स्पीड बढ़ जाएगी, आपको अच्छा लगेगा काम करने को। चलिए अब ये अपने आप बंद हो जाएगा, आपको काटना नहीं है, कैंसिल नहीं करना, कुछ नहीं करना अपनी तरफ से, ठीक है ना। अभी अपने आप ये पूरा हो जाएगा और अपने आप ये ब्लैक स्क्रीन जो आपको दिख रही है पीछे, ये भी सारी की सारी बंद हो जाएगी। ये सारा अपना अपने आप ही सिस्टम होगा, ठीक है। अभी चलने दो इसको, बीच में काटना नहीं है, साइड से आप रिफ्रेश कर सकते हो, ठीक है। ये बंद हो गया सारा, ठीक है। एक नंबर काम हो गया। अब दो नंबर पे आना है आपको। दो नंबर पे ये सर्टिफिकेट दिख रहे हैं, एक डोमेन दिख रहा है। सर्टिफिकेट के ऊपर डबल क्लिक करना है। इसके बाद में ये इस प्रकार से विंडो खुलेगी। इसमें install सर्टिफिकेट दे रखा है, जल्दी नहीं करनी है। आप क्या कर रहे हो, फटाफट install कर रहे हो, नहीं install नहीं करना है, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही करना है। install पे क्लिक करना है, यहाँ पे करंट यूजर पे क्लिक होना चाहिए, ये भी ध्यान रखना, और नेक्स्ट करना है। यहाँ पे आप आराम से समझो, यहाँ पे समझने वाली बात है इसकी मोटा मोटी। इसमें यहाँ नीचे क्लिक करना है प्लेस ऑल सर्टिफिकेट के ऊपर, और ब्राउज पे क्लिक करना है, और ट्रस्ट रूट पे क्लिक करना है। और यहाँ पे ये ध्यान रखना है ट्रस्टेड रूट के ऊपर ही क्लिक होना चाहिए, और OK करना है, और नेक्स्ट करना है, फिर से फिनिश करना है, ठीक है। ये सक्सेसफुल का मैसेज आएगा। ये मैसेज जब तक नहीं आए, आपके सिस्टम पर डिपेंड है, एक मिनट भी ले सकता है, तीस सेकंड भी ले सकता है। मैसेज जब तक नहीं आए तब तक आप कुछ भी नहीं करोगे। मैसेज आ गया, कई बार क्या है ये मैसेज नीचे पड़ा रहता है, यहाँ नीचे टास्क बार पे, ठीक है, तो इसको भी ध्यान रख लेना। अब इसको OK करना है और OK करना है, सर्टिफिकेट हो गया। अब डोमेन वाले को करना है, वही प्रोसेस करना है, install करना है, करंट यूजर पे क्लिक होना चाहिए, नेक्स्ट करना है, नीचे क्लिक करना है, ब्राउज पे क्लिक होना चाहिए और ट्रस्टेड पे करना है, OK करना है, नेक्स्ट करना है, फिनिश करना है, और सक्सेसफुल का मैसेज आ गया, इसको OK करना है, OK कर दिया। दो नंबर काम हो गया हमारा, ठीक है। अब तीन नंबर पे करना है, ये morpho एपीआई वाली फाइल मिलेगी, इसको खोल लेना है। इसमें morpho सेटअप मिलेगा, इसको राइट क्लिक करना है, डबल क्लिक नहीं करना है।
यदि आपने डबल क्लिक कर दिया तो उसको काट दीजिए, रुक जाइए। राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। morpho बाहर होनी चाहिए, फिर से बता रहा हूँ, morpho कंप्यूटर के कनेक्ट नहीं होनी चाहिए, morpho बाहर होनी चाहिए। यहाँ पे नेक्स्ट करना है और यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है, ये स्मार्ट अंडरस्कोर डी एल एल जो लास्ट का जो लाइन दिख रही है, ये यही नाम आना चाहिए। यदि यहाँ पे कुछ एपेक्स सेटिंग या कुछ और भी आ रहा है ना तो आपका सेटअप नहीं होगा, ये नाम आना चाहिए यहाँ पे। नेक्स्ट करना है और ये हमारा पहले से दिखा रहा है उसके अंदर, तो ये यदि ये मैसेज आता है तो आप क्या करो, इसको एक बार नो कर दीजिए। हम इसको मिनिमाइज़ करते हैं, इसका इलाज बता देता हूँ मैं। यदि ये मैसेज आता है तो वापस हम सी ड्राइव में जाते हैं और कोई फोल्डर रह गया लग रहा है, हाँ ये देखिए फिंगरप्रिंट सेंसर, इस फोल्डर को भी उड़ा देना है। ये भूल गए थे हम पहले, तो इसको भी उड़ा देना है यदि वो मैसेज आए तो, ठीक है। अब नहीं आएगा वो मैसेज, नेक्स्ट करेंगे, नहीं आया ना, install करना है, बढ़ना है। यानी एक सेकंड भी यदि मेरा वीडियो स्किप कर दिया, एक स्टेप स्टेप भी आपकी रह गई, तो ये मान के चलो आपका काम नहीं होगा। ये मैं फिर बता रहा हूँ, वीडियो कंटिन्यू देखोगे पूरा तो ही आपका काम होगा। जितना टाइम मेरे सिस्टम पे लाइव लग रहा है इतना ही आपके सिस्टम पे मेरा लगता है, और इतना तो आपको टाइम देना ही पड़ेगा यदि आपको विंडो 7 में अपना morpho चलाना है तो। और आज जो ट्रिक बता रहा हूँ, इस ट्रिक के बाद आपका सिस्टम में विंडो 7 के अंदर नहीं होता है तो इसका उपाय भी मैं बताऊंगा, फिर वीडियो के बीच में ही कहीं बताऊंगा, वो भी आप सुन लेना। यदि विंडो 7 नहीं होता है तो ये मान के चलो आपको विंडो चेंज करवाना पड़ेगा, विंडो 10 करवाना पड़ेगा फिर। और विंडो 10 कराने से पहले भी मैं बता देता हूँ कि आप अपने कंप्यूटर को पहले उसका प्रोसेसर, रैम, हार्ड डिस्क, वो सारी अगले जिसके पास विंडो 10 करवाने जा रहे हो उनको बता देना कि मेरे पास ये सिस्टम है। नहीं तो क्या है कि विंडो 10 को सहन करने वाला सिस्टम होना चाहिए। विंडो 10 डलवा लोगे और बेचारा छोटा बच्चा है आपका कंप्यूटर तो उसको सहन नहीं कर पाएगा। विंडो 10 एक बहुत बड़ा है, ठीक है, और आपका कंप्यूटर यदि छोटा है तो उसको सहन नहीं कर पाएगा, आपको दूसरा सिस्टम लेके आना पड़ेगा फिर। तो इसलिए पहले अपने सिस्टम को अच्छी प्रकार से चेक करवा लें, उसके बाद विंडो 10 उसमें करवाएं। और मैं अभी विंडो 7 का कोई यदि लेटेस्ट update और मिल गया जिसमें 100% सक्सेसफुल आएगा तो इसी चैनल पर डालूंगा, वो भी आप देख लेना फिर, अन्यथा आप अपने विंडो 7 को ख़राब नहीं करें। ये मैसेज आएगा इस प्रकार से, इसको OK करना है, एग्जिट सेटअप नहीं करना है, OK करना है, ना ही इसको काटना है, OK करना है। यहाँ पे फिर वो ध्यान रखना है, smart chip underscore D L L आना चाहिए। यहाँ पे एग्जिट सेटअप दे रखा है, चेंज चेंज डायरेक्टरी दे रखा है, यहाँ कहीं पर भी क्लिक नहीं करना चाहिए। यहाँ जो आपके सामने कंप्यूटर जैसा बना हुआ दिख रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक करना है और OK करना है। हो गया। अब यहाँ रिस्टार्ट पूछ रहा है तो इसको रिस्टार्ट नहीं करेंगे हम, इसको नो करना है और फिनिश करना है।
ये तीन नंबर वाला काम इसका हो गया। अब चार नंबर पे ये दे रखा है, अब चार वाला राइट क्लिक करना है। कोई भी मेरी फाइल को डबल क्लिक करके ओपन नहीं करना है अभी, ध्यान रखना। इस पर राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है, ठीक है। ये सब अभी प्रोसेस ले रही है, क्योंकि मैं पचास कंप्यूटर में काम कर चुका हूँ, जिनमें से तीस पैंतीस कंप्यूटरों के अंदर ये सक्सेसफुल ट्रिक है, दस पंद्रह कंप्यूटरों के अंदर सक्सेस नहीं होती है। आप भी चाहो तो इस ट्रिक को, जैसे मान लो आपके पास दस कंप्यूटर है, दसों के ऊपर इस ट्रिक को उपयोग करना, दस में से आपके आठ कंप्यूटर चलेंगे, ये मेरी गारंटी है। सात आठ कंप्यूटर आपके निश्चित चलेंगे, ये मेरी गारंटी है। दो तीन कंप्यूटर में नहीं चलेगा, ये भी मेरी गारंटी है। और आपकी किस्मत यदि साथ दे रही है, भगवान आपका साथ दे रहा है, तो सो सभी में चल जाएगा। तो इस प्रकार से हमें क्या करना है, अब इसको install करना है। आपको कहीं से कोई driver साइटों से और से डाउनलोड नहीं करने हैं। जो जितना दे रहा हूँ मैं, इसका पासवर्ड वीडियो के अंदर ही मिलेगा, सारा लाइव मिलेगा, मोटे मोटे अक्षरों में मिलेगा, वो आप देख लेना। उसके फाइल बाद जो है फाइल को एक्सट्रैक्ट करना है और इसके आधार पर ही सारी प्रोसेस करनी है। ये हो गया install. अब इसको नो करना है और फिनिश करना है। चार नंबर काम हो गया। अब पाँच नंबर पे आ जाते हैं। ये जितनी भी फाइल हैं इनको क्या करना है, कॉपी करना है। सिलेक्ट ऑल किया, कॉपी किया। अब हमें माई कंप्यूटर खोलना है। विंडो 8 के अंदर दिस पीसी लिखा होता है, लेकिन आपके विंडो 7 में माई कंप्यूटर मिलेगा। सी ड्राइव खोलना है और morpho आर डी सर्विस इस फोल्डर को खोलना है। यहाँ साइड में राइट क्लिक करना है, पेस्ट कर देना है, ठीक है। वो सारी फाइलें, सर्वर, सर्वर की वगैरह सारी इसके अंदर आ चुकी हैं। अब ये काम इसका हो गया पाँच नंबर का, ठीक है। अब चलते हैं छः नंबर पे। छः नंबर वाली फाइल है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और मर्ज करना है, और ये यस नो पूछेगा तो इसको यस करना है, फिर से OK करना है। ये काम हो गया। अब ये सारा काम हो चुका है। मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, सिर्फ विंडो 8 के अंदर आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको सेवन में करना है ये, ठीक है। आप चाहो तो टेन में भी कर लेना, टेन में भी सक्सेसफुल ट्रिक है ये। टेन में तो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल है, गारंटी के साथ है। टेन में तो आपका चलेगा ही चलेगा, ये ट्रिक उपयोग करोगे तो। छः स्टेप हो गई। अभी आपको क्या करना है कि माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है और मैनेज में जाना है। मैनेज में जा कर के अभी विंडो खुलेगी और डिवाइस मैनेजर और नीचे आपको मिलेगा सर्विस, सर्विस एंड एप्लीकेशन, इसके ऊपर जाना है और सर्विस पे डबल क्लिक करना है।
अब यहाँ पे जितनी भी सर्विसेज हैं वो आपको दिखाई देंगी। इनमें कहीं पर भी क्लिक करके एम दबाना है और एम दबा करके morpho आर डी लिखा हुआ है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टी पे जाना है और यहाँ ऑटोमेटिक मिलेगा, इसको डिसेबल कर देना है और नीचे स्टॉप मिलेगा, इसको स्टॉप कर देना है। आप कहोगे सर आपने क्या किया, स्टॉप कर दिया, टेंशन मत लो, सारा काम होगा। अप्लाई करना है, OK करना है, सारा काम हो गया। अब आपको क्या करना है, कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर देना है। कंप्यूटर रीस्टार्ट हो गया आपका। तब तक आप वीडियो को थोड़ा रोक भी सकते हो, रीस्टार्ट हो जाए आराम से। रीस्टार्ट हो गया, मान लो मैं लाइव दिखा रहा हूँ सारा। अब आपको क्या करना है, morpho कंप्यूटर से मैंने बाहर निकलवाई थी, उसको लगा देना है। ठीक है, morpho कंप्यूटर के बाहर जो निकाली हुई थी उसको लगा दिए हैं। तो अभी आपको क्या करना है, वापस माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करना है, मैनेज पे क्लिक करना है और यहाँ डिवाइस मैनेजर पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए ये morpho जो है, यदि यहाँ इस प्रकार से पीला आइकन यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो ये दिखाई नहीं देना चाहिए। ठीक है, पीला आइकन दिखाई नहीं देना चाहिए। इसका मैंने वीडियो बना के डाला हुआ है, उसका मैं लिंक इसके नीचे डाल दूंगा कि इसका क्या सॉल्यूशन करना है। ठीक है, इसका सॉल्यूशन चलो मैं इस वीडियो में बता देता हूँ। मैं मैं सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि हमारी माई कंप्यूटर पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पे क्लिक करके ये देखना है कि हमारी विंडो कितनी बिट है। तो मेरी विंडो जैसे बत्तीस बिट है, तो इसके लिए मैं दो फाइल देता हूँ, वो उस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वो देख लेना आप। और इस इसके साथ ही मैं डाल दूंगा, चलो वो फाइलें भी डाल दे डाल दूंगा जो आपको दिखाई दे रही हैं, इनके साथ वो फाइलें भी डाल दूंगा। बत्तीस बिट और चौंसठ बिट के नाम से मिलेंगी। तो उसको क्या करना है, यहाँ पे अब राइट क्लिक करना है, इसके ऊपर update driver पे क्लिक करना है और ब्राउज पे क्लिक करना है, नीचे लेट मी पिक दे रखा है इसके ऊपर क्लिक करना है, हैव ए डिस्क पे क्लिक करना है। अब जो ये फोल्डर्स मैं दे रहा हूँ ना, इसके अंदर से इसको सिलेक्ट कर लेना जहाँ पर भी आपका है। अभी मेरे पास जैसे जहाँ पर भी है वो दिखा देता हूँ मैं, बाकी आपको अपने सिस्टम के आधार पर ही करना है ये काम, ठीक है ना। ये आपके सिस्टम में कहीं भी हो सकता है, क्योंकि मैं फोल्डर दे रहा हूँ उसको सिलेक्ट करना है। चलिए मैं दूसरी जगह से ले रहा हूँ अभी फाइल जो पड़ी हुई थी मेरे पास से, अभी मैं निकाल देता हूँ, आपको सिर्फ लाइव दिखाने के लिए दे दिखा रखा है मैंने ये, ठीक है। आपको भी वो फाइलें मैं बाहर निकाल के दे दूंगा। देखिए ये चौंसठ और छियासी वाली फाइल जो है आपको मिलेगी। अभी जो मैंने प्रोसेस प्रोसेस दिखाई है ना, ये आपके सिस्टम में अलग हो सकती है, क्योंकि आप डेस्कटॉप पे सेव करोगे, डेस्कटॉप सेलेक्ट करोगे। मेरे अंदर software फोल्डर में पड़ा हुआ था, software कर दिया। हमारे बत्तीस बिट है तो बत्तीस बिट वालों को एट्टी सिक्स वाली जो फाइल है वो खोलनी है, और चौंसठ बिट वाला है तो उसको चौंसठ बिट करना है। तो इसको हम एट्टी सिक्स वाला सेलेक्ट करेंगे। इसमें फाइल नेम जो है ये इस प्रकार से या तो ऑटोमेटिक आ जाएगा, न आए तो इसके ऊपर यूएसबी driver पे इस पर क्लिक करना है और ओपन करना है। ओपन कर लिया, OK करना है और इसको फिर नेक्स्ट करना है। इस प्रकार से इंस्टॉलेशन लेगा। यदि आपके ये प्रॉब्लम दिखाए विंडो विंडो वाली, तो ये मान के चलो आपकी विंडो के अंदर इश्यू है, आपकी डिवाइस या तो सही लगी नहीं है, या वो स्पार्किंग कर रही है, या पोर्ट ख़राब है। ठीक है, ये मैंने एग्जांपल देने के लिए दिखाया है सिर्फ, हालांकि मैंने जो ख़राब डिवाइस थी वो ही लगा रखी है। ठीक है, और अननोन डिवाइस आए तब भी ये मान के चलो कि आपको वही करना है, अननोन डिवाइस पे राइट क्लिक करना है, update करना है, ब्राउज करना है, लेट मी पिंक करना है, नेक्स्ट करना है और हैव ए डिस्क करना है, वापस ब्राउज करना है और जहाँ पर भी जो फाइल दिख रही थी आपको उसके ऊपर क्लिक करना है, ओपन करना है, OK करना है और नेक्स्ट करना है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस प्रोसेस को जैसे करोगे तो ये सक्सेस हो जाएगा। यहाँ से यहाँ से सक्सेस होने के बाद आपको क्या करना है कि सात नंबर जो फाइल डाली थी मैंने, ठीक है, इसको राइट क्लिक करना है और रन एज एडमिनिस्टर करना है। ठीक है, एक बार, दो बार, चार बार, जब तक आपका सक्सेसफुल का मैसेज न आए तब तक सात नंबर वाली फाइल को राइट क्लिक किया, रन एज एडमिनिस्टर किया, बार बार आपको करते रहना है। जब सक्सेसफुल का मैसेज आ जाए तब इसको विश्राम दे देना। ठीक है, इस प्रकार से आप राइट क्लिक करोगे, रन एज एडमिनिस्टर करोगे, ब्लैक स्क्रीन को काटना नहीं है, अपने आप ये चलेगा। फिर से बता रहा हूँ, ये ट्रिक जो है सिर्फ अस्सी परसेंट, सत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट सिस्टम में काम कर रही है, दस बीस परसेंट के सिस्टम में काम नहीं कर रही है। तो इस प्रकार का आप ट्रिक का इस्तेमाल कीजिए। सूचना चलेगी चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो के अंदर ही पासवर्ड मिलेगा, वीडियो आपको देखना पड़ेगा पूरा, स्किप कर दिया तो आपका काम भी नहीं होगा। और ये सारी फाइल जो है स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको दे रखी है, इससे बढ़िया वीडियो आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये वीडियो देख करके आपका यदि काम हो जाता है तो हो जाएगा, बाकी अन्यथा आपको विंडो 10 करवाना पड़ेगा फिर लास्ट में। लास्ट का ट्रिक यही है, विंडो 10 कराओ और कोई उपाय नहीं है। और विंडो 10 कराने से पहले अपने सिस्टम को अच्छी प्रकार से चेक कर लो कि वो उस चीज़ को सहन कर पाएगा विंडो 10 को या नहीं। अन्यथा क्या है, विंडो 10 करवा लोगे सिस्टम पूरा हैंग हो जाएगा यदि उस क्वालिटी का नहीं है तो। सूचना चलेगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.